नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बिजनेस स्टैंडर्ड में पब्लिश एक आर्टिकल जिसका शीर्षक है मेक हेस्ट स्लोली पर चर्चा करेंगे। यह आलेख अमेरिका रूस के साथ रिश्तों में भारत को संतुलन की नीति पर बल देने को कह रहा है। देखते हैं इस आलेख को विस्तार के साथ। आलेख को प्रारंभ किया गया है इस बात के साथ कि हाल ही में भारत और अमेरिका के बीच टू प्लस टू वार्ता, यानी दोनों देशों के रक्षा मंत्रियों और विदेश मंत्रियों के मध्य वार्ता संपन्न हुई और इस वार्ता का परिणाम निकला basic exchange and cooperation agreement. और इस एग्रीमेंट के साथ ही अमेरिका और भारत के बीच में सैन्य सहयोग से संबंधित चार महत्वपूर्ण समझौते संपन्न हुए। अन्य तीन जो समझौते हैं वह समझौते हैं, देखिए, G S O M I A, जिस पर 2002 ईस्वी में समझौता हुआ। फिर दूसरा L E M O A, इस पर 2016 ईस्वी में समझौता हुआ। और तीसरा C O M C A S A COMCASA, इस पर 2018 ईस्वी में समझौता हुआ था। Basic exchange and cooperation agreement संपन्न होने के बाद अब भारत की पहुंच अत्याधुनिक तकनीक तक हो चुकी है। साथ ही साथ अब भारत को रियल टाइम में भौगोलिक आंकड़े और भौगोलिक सूचना प्राप्त होगी। भारत को ठीक वही सुविधा प्राप्त होगी जो नाटो में शामिल देशों को प्राप्त है। भारत और अमेरिका के बीच यह जो समझौता हुआ है उसका सबसे बड़ा लाभ यहां पर यह है कि अब चीन के विरुद्ध शक्ति को संतुलित करने में भारत को सहायता मिलेगी। साथ ही साथ हिंद प्रशांत क्षेत्र में सुरक्षित परिवहन और स्वतंत्र आवाजाही को भी सुनिश्चित किया जा सकेगा। अब जरा हम एक नजर भारत रक्षा सहयोग के इतिहास पर डालते हैं। तो आजादी के बाद से लेकर 1965 ईस्वी तक भारत का रक्षा सहयोग पूर्ण रूप से ब्रिटेन केंद्रित था। प्रत्येक वर्ष त्रिनकोमाली में संयुक्त अभ्यास इस नाम से बहुपक्षीय अभ्यास का आयोजन किया जाता था, जिसमें छह राष्ट्रमंडल के देश शामिल होते थे, जिसमें भारत और पाकिस्तान भी थे। इसके बावजूद भी कि 1948 में दोनों देशों के बीच युद्ध हो चुका था, परंतु 1965 ईस्वी में भारत पाक युद्ध के पश्चात समीकरण में परिवर्तन हुआ। ब्रिटेन हमारी जरूरतों, खासकर आधुनिक पनडुब्बियों की हमारी जरूरत को लेकर बहुत उत्सुक नहीं था।
इन्हें अमेरिका से हासिल करने की कोशिश में भी नाकामी हाथ लगी, क्योंकि अमेरिका ने भारत से कहा कि हम अपनी मांग ब्रिटेन के जरिए आगे बढ़ाएं। तब भारत ने सोवियत संघ की ओर रुख किया और कुछ ही वर्ष में भारत की जरूरत पूरी होने लगी। यह काम आसान शर्तों पर मिले ऋण के माध्यम से हो रहा था और इन उपकरणों की कीमत केवल दो प्रतिशत ब्याज दर पर पंद्रह वर्ष में चुकानी थी। 1971 ईस्वी में भारत पाक युद्ध तक भारत के पास मिसाइल बोट और एफ श्रेणी की पनडुब्बियां मौजूद हो चुकी थी और 1988 ईस्वी में परमाणु हथियार की क्षमता वाली पनडुब्बियां भी भारत के पास थी। तो 1990 ईस्वी तक 1970 ईस्वी की तुलना में भारतीय सेना की स्थिति काफी बेहतर हो चुकी थी और यह परिणाम था भारत रूस सैन्य सहयोग का। अब हम भारत अमेरिका सैन्य सहयोग के इतिहास पर नजर डालते हैं। देखिए, शीत युद्ध के दौरान भारत और रूस के बीच में नजदीकी बढ़ी और भारत और रूस के बीच की यह नजदीकी अमेरिका के शत्रुतापूर्ण रुख का कारण था भारत की ओर। अमेरिका की रुचि उस समय भारत में कम थी और पाकिस्तान में ज्यादा थी। उसका कारण क्या था? कारण यह था कि अफगानिस्तान में रूस के प्रभाव को चुनौती देने के लिए अमेरिका पाकिस्तान की भूमि का उपयोग करना चाहता था और कर भी रहा था, इसीलिए अमेरिका की रुचि भारत में कम और पाकिस्तान में ज्यादा थी। सोवियत संघ के पतन के समय तक यही स्थिति लगभग बनी रही, परंतु उसके बाद भारत और अमेरिका के सैन्य सहयोग की प्रकृति बदली। उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में अमेरिकी रक्षा मंत्री भारत की यात्रा पर आए और पहले की तुलना में जो संबंध है उसमें प्रगति देखी गई, परंतु उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में भारत के द्वारा जब परमाणु परीक्षण किया गया तो फिर अमेरिका के द्वारा कई प्रकार के प्रतिबंध भारत पे लगाए गए। तो फिर इन प्रतिबंधों के बाद 2005 ईस्वी तक अमेरिका और भारत के बीच में सैन्य सहयोग की प्रगति की स्थिति काफी ढीली ढाली रही। 2005 ईस्वी के बाद फिर इसमें तेजी देखी गई जब भारत और अमेरिका के मध्य समझौता हुआ। 2005 ईस्वी के बाद भारत और अमेरिका के बीच उन्नत सैन्य उपकरणों का आयात भी प्रारंभ हुआ और अगर मौद्रिक मूल्य उसका देखें तो यह करीब 20 अरब डॉलर का था। इन उन्नत सैन्य उपकरणों के आयात के बाद अमेरिका भारत का सबसे बड़ा सैन्य सामान आपूर्तिकर्ता देश बन चुका था। अगर हम वर्तमान स्थिति की बात करें तो भारत अमेरिका का रक्षा सहयोग कई मायनों में महत्वपूर्ण है। सबसे महत्वपूर्ण दृष्टिकोण है क्वाड का। हमें यह पता है कि क्वाड में चार देश शामिल हैं। इन चार देशों में जहां भारत और अमेरिका तो है ही, उसके अलावा जापान और ऑस्ट्रेलिया भी शामिल हैं।
साथ ही भारत और अमेरिका के बीच वर्तमान रक्षा सहयोग सीमा पर चीन के साथ जो गतिरोध चल रहा है, उस गतिरोध को कम करने में भी कहीं ना कहीं सहायता मिलेगी। परंतु इन तथ्यों को भी ध्यान में रखना आवश्यक है कि भारत और अमेरिका के बीच रक्षा सहयोग खरीद पर आधारित है और क्वाड का उपयोग अमेरिका अपने हित में कर रहा है। अमेरिका का हित चीन का विरोध करना है और भारत को यह बात नहीं भूलनी चाहिए कि क्वाड सैन्य सहयोग पर आधारित नहीं है। इसीलिए यह आवश्यक है कि अमेरिका के साथ सैन्य सहयोग पर भारत जो बल दे रहा है, उसके साथ ही साथ भारत रूस को भी नजरअंदाज ना करे। अमेरिकी कूटनीतिज्ञों के स्वर में भले ही चीन विरोध सुनाई पड़ रहा हो, परंतु यह भी सच है कि अमेरिका चीन के साथ कभी भी प्रत्यक्ष गतिरोध में शामिल नहीं होगा। यह भी सच है कि रूस भी चीन के साथ प्रत्यक्ष गतिरोध में शामिल नहीं होगा, परंतु रूस के पास ऊर्जा का भंडार है। वहीं रूस पाकिस्तान को हथियार की आपूर्ति भी बढ़ा सकता है, जो भारत के लिए मुश्किलें खड़ी करने वाली स्थिति हो सकती है। हालांकि रूस ने यह कार्य अभी तक नहीं किया है। इसलिए इन सारी परिस्थितियों में यह आवश्यक है कि भारत, अमेरिका और रूस इन दोनों के समानांतर व्यवहार को अपनाएं। इस प्रकार हमने इस आलेख के माध्यम से यह देखा कि भारत को अमेरिका और रूस इन दोनों के साथ समान स्तर पर समान व्यवहार को करने की आवश्यकता है, जो भारत के वैदेशिक नीति के दृष्टिकोण से अत्यंत लाभदायक होगा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.